Hello everyone, welcome to GanitAnk. कैसे हैं बच्चे? How are you all? चलो बहुत बहुत बढ़िया। integration के कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो रहे हैं। आज एक और कॉन्सेप्ट है पार्शियल फ्रैक्शन से integration, राइट? सो जिसको हमें रिवाइज करना है। integration के तीन बड़े बड़े मेथड्स होते हैं, सब्स्टिट्यूशन, बाय पार्ट्स और पार्शियल फ्रैक्शन। तो चलिए जानते हैं पार्शियल फ्रैक्शन होता क्या है और कब। तो जब भी फंक्शन हमें फ्रैक्शन में दिया हो, मतलब न्यूमरेटर में कुछ है, डिनोमिनेटर में कुछ है, ऐसा रेशियो हो, रैशनल फंक्शन कहते हैं हम इसको, राइट। और ऊपर का डिग्री कम होना चाहिए, नीचे का डिग्री बड़ा होना चाहिए, इसे कहते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन, राइट। तो ऊपर का डिग्री कम, नीचे का डिग्री बड़ा। तो ऐसे वक्त हम हमेशा क्या करेंगे, नीचे वाले को फैक्टराइज करेंगे, फैक्टराइज जी ऑफ एक्स, ठीक है, नीचे वाले को फैक्टराइज करेंगे। अब नीचे वाले को फैक्टराइज करने के बाद में लेटेस्ट से तीन सिचुएशंस आती है। पहला सिचुएशन है, राइट, नीचे लीनियर फैक्टर्स है, मतलब x माइनस वन है, x माइनस थ्री है, तो दोनों फैक्टर्स कैसे है, लीनियर है, डिग्री वन के है। देखो ऊपर डिग्री वन है, नीचे डिग्री पूरा मिला के टू है, राइट। तो प्रॉपर फ्रैक्शन है और नीचे लीनियर फैक्टर्स है। तो ऐसे वक्त we will express this fraction this as, है ना, हम इस पूरे को क्या करेंगे, पार्शियल फ्रैक्शंस में बताएँगे। वो कैसे, a upon first factor x minus one plus b upon x minus three. अब इसके आगे इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो और सॉल्व करके a और b लेके आओ, ठीक है। पता है ना आपको, x को वन डालेंगे, x को थ्री डालेंगे, एग्जाम्पल्स करेंगे आज, राइट। तब मिलिएगा दोपहर में चार बजे वाई टी लाइव पे हम लोग एग्जाम्पल्स करेंगे, ठीक है। यस सर। तो वही बात है, अगर सर जरूरी नहीं ना दोनों लीनियर हो, राइट। तो अब आगे दूसरा केस क्या है, तो ऊपर x है लेकिन नीचे लीनियर फैक्टर्स है लेकिन रिपीटेड लीनियर है। रिपीटेड मतलब x माइनस थ्री का स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, x minus three x minus three दो बार है, तो x माइनस थ्री का स्क्वायर है। तो इसमें हम क्या करेंगे, a upon x minus one, x minus one तो एक ही बार है, प्लस अब ये दो बार है ना, तो इसको कैसे लेना है, b upon x minus three and c upon x minus three का स्क्वायर। इस तरह लेंगे आप, ध्यान आ रहा है आपको, b upon x minus three एक बार और c upon x minus three का स्क्वायर लेंगे। अगेन क्रॉस मल्टीप्लाई और ए बी सी निकालना होगा, है ना, x की अलग अलग वैल्यूज रख के। अच्छा, नॉन लीनियर फैक्टर्स हो गए तो जैसे x माइनस वन है लेकिन यहाँ क्वाड्रेटिक आ गया है, एक्स स्क्वायर प्लस थ्री है, इस केस में क्या करेंगे, तो लीनियर के लिए तो a upon x minus one होगा, लेकिन जब भी क्वाड्रेटिक आएगा ना तो उसके लिए बी एक्स प्लस सी लिखोगे आप ऊपर, ध्यान से देखिएगा ना कैसे लिखना है, बी एक्स प्लस सी लिखना है अगर आपका नीचे क्वाड्रेटिक फैक्टर आता है तो, ठीक है। तो इस तरह के तीन केसेस हमें मिलेंगे जहाँ पे लीनियर फैक्टर्स है, लीनियर रिपीटेड है, राइट। ये पहला केस जो है इसे क्या कहते हैं हम, लीनियर फैक्टर्स। यहाँ पे लीनियर बट रिपीटेड, ठीक है, ये लीनियर है बट रिपीटेड फैक्टर्स है, ठीक है ना बच्चा। और ये थर्ड जो है नॉन लीनियर फैक्टर्स है। तो आपको ये बात समझ में आ रही। अच्छा अच्छा सर, कभी डिग्री अगर ऊपर का बड़ा हो गया, हाँ, if degree of f of x is greater than degree of g of x, मतलब न्यूमरेटर में लेटर से एक्स क्यूब वाला टर्म आ गया और नीचे में आपने x minus one, x minus two या ऐसे कोई क्वाड्रेटिक लिख लेता हूँ मैं, x square minus five x plus six आ गया, ऐसे कुछ आ गया। तो यहाँ पे ना यूज लॉन्ग डिवीजन, आपको लॉन्ग डिवीजन करना पड़ेगा and convert to proper fraction, convert to proper fraction. अगर इक्वल डिग्री भी रहा तभी भी, तब भी हमें लॉन्ग डिवीजन करना पड़ेगा, मतलब डिवाइड करना पड़ेगा। It x cube minus five को x square minus five x plus six से, और फिर वही डिविडेंड इज इक्वल टू, है ना, divisor into quotient plus remainder वाली चीज़ यूज करनी पड़ेगी, राइट। तो एक्स क्यूब माइनस फाइव जो है उसको आप बराबर से मतलब लिखोगे, एक्सप्रेस करोगे और फिर हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो अगर डिग्री बड़ी रही तो हम कन्वर्ट करेंगे, और जैसे कन्वर्ट हो गया तो फिर ऊपर के तीन में से कोई केसेस में आएगा, प्रॉपर फ्रैक्शन बन के यही कुछ बनेगा, ठीक है ना, पक्का ध्यान रहेगा हमारे, ओके। अच्छा, कभी कभी ना सब्स्टिट्यूशन की जगह रिप्लेसमेंट यूज करते हैं हम, है ना। एक होता है रिप्लेसमेंट, मतलब क्या होता है सर रिप्लेसमेंट वाली केस? अगर लेटेस्ट से ऊपर भी एक्स स्क्वायर है, नीचे भी एक्स स्क्वायर प्लस फोर है, यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है, ऐसा कुछ दिया है, राइट, ऐसा कुछ है हमारा। तो हम जब पार्शियल फ्रैक्शन यूज करते हैं ना बच्चा, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर को टी रख के देख लेते हैं। तो हम लोग कहेंगे रिप्लेस, क्योंकि हर जगह एक्स स्क्वायर मुझे टी की तरह, मतलब एक्स स्क्वायर दिख रहा है, तो ये कैसा हो जाएगा फिर पार्शियल फ्रैक्शन करते वक्त t, t plus four, t plus five, और इसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं a upon t plus four plus b upon t plus five. और अब आगे सॉल्व कर सकते हैं ए बी, और फिर इंटीग्रेट करते वक्त फिर से हम एक्स स्क्वायर में लेके आ सकते हैं। राइट, अगेन मैं क्वेश्चंस दिखाऊंगा आपको दोपहर में चार बजे, कनेक्टेड रहिएगा चार बजे भी, ठीक है, ओके। चलिए सर अब कुछ जुगाड़ बता दीजिए। चलो ये है हमारा जुगाड़। अगर कभी आपको पार्शियल फ्रैक्शन करते वक्त कंसेक्यूटिव टर्म्स मिलते हैं, कंसेक्यूटिव, तो आप इनको सीधा सीधा कर सकते हैं वन बाय छोटा माइनस वन बाय बड़ा, मतलब x minus one x minus two में छोटा कौन है, एक्स माइनस टू है, ध्यान रखिएगा कौन छोटा है, एक्स माइनस टू है। कैसे सर, टेन माइनस वन कितना होता है नाइन, टेन माइनस टू कितना होता है एट, तो कौन सा छोटा है, एट छोटा है, तो एक्स माइनस टू छोटा है। बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में रहते हैं इस बात को लेके। तो one upon x minus two minus one upon x minus one ऐसे लिख सकते हैं आप, ठीक है। अच्छा, तो इसका डायरेक्ट integration क्या हो जाएगा फिर, log of x minus two upon x minus one, मतलब लॉग ऑफ छोटा अपॉन बड़ा, ये याद रखिएगा आप, लॉग ऑफ छोटा अपॉन बड़ा, ठीक है। लेकिन अगर सर कंसेक्यूटिव नहीं रहा, जैसे x minus one x minus four है, कितना डिफरेंस है चार का, तो बस वन बाय फोर, बाकी वैसा ही one by four log of छोटा अपॉन बड़ा, ठीक है। बढ़िया लगा आपको ये डिफरेंस कितने का है, और डिफरेंस निकालते वक्त पॉजिटिव निगेटिव मत सोचना, सीधा निगेटिव मतलब पॉजिटिव डिफरेंस लेना। वन और फाइव दो नंबर्स है, दो नंबर का डिफरेंस कितना है, फोर का है। सर ये थोड़ा समझ नहीं आ रहा है, चलिए एक एग्जाम्पल लेते दो चार। कभी अगर आपको मैंने कहा one upon x plus four into x plus five, right, x plus four into x plus five कह दिया, दोनों कंसेक्यूटिव है, यस सर, तो ये सीधा क्या होगा, लॉग ऑफ छोटा, छोटा मतलब एक्स प्लस फोर, बड़ा मतलब एक्स प्लस फाइव। मजा आया आपको आंसर करने में, सीधा सीधा आंसर कर लिया सर, बहुत अच्छे। अगर मैंने कहा सर ऐसा नहीं है मेरे पास, log of x plus four है और x प्लस इलेवन है, ठीक है ना। कितने का डिफरेंस है, सेवन का, इलेवन और सेवन में, तो आपने वन बाई सेवन कर दिया। अब लॉग ऑफ छोटा, छोटा मतलब x plus four upon x plus eleven. अरे स्माइल आ रही है चेहरे पे, यस सर, बहुत ईजी हो गया ये तो। चल एक और एग्जाम्पल कराइए ना सर, ठीक है, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, मुझे पता है आपका मन हो रहा है। Log of x minus nine है और लेटर से log of x minus nineteen है, राइट, ऐसा कुछ। दोनों में डिफरेंस कितने का बेटा, टेन का, तो वन बाई टेन और लॉग ऑफ छोटा क्या होगा, x माइनस नाइनटीन छोटा होगा और x माइनस नाइन बड़ा होगा, राइट। सर एक प्लस एक माइनस रहा तो चलो उसका भी ले लेते हैं, one upon x minus one and x plus four, ऐसा कुछ है। तो बेटा डिफरेंस कितने का है, फाइव का, तो one by five log of, ठीक है ना, और छोटा कौन सा है x माइनस वन और बड़ा कौन सा है एक्स प्लस फोर, ऐसे आ जाएगा, है ना। इस तरह हम करेंगे। आसान लग रहा है अब आपको? तो ये ट्रिक बहुत काम आएगी, बहुत सारे एग्जाम्पल में हमारे क्वेश्चंस को इजी कर देगी। तो ऐसे रहे हमारे सारे जुगाड़, सारे ट्रिक्स। अच्छे लगे होंगे तो लाइक शेयर पक्का करिएगा। integration पे सर जुगाड़ तो बताइए, मैंने काफ़ी जुगाड़ बताए हैं। बाय चांस कॉन्सेप्ट आपने मिस किए हो तो इसके पहले हमने बाय पार्ट्स किया था, उसके पहले हम लोगों ने trigonometric form, algebraic form, nine formulas, है ना, फिर उसके बाद में standard substitutions and everything we have covered in detail with जुगाड़। तो देखते रहिए इस सीरीज को कॉन्सेप्ट रिवीजन की। एग्जाम्पल्स हम चार करें, चार बजे लाइव मिलेंगे सॉल्व करने के लिए। Thank you everyone and always keep smiling. Like share पक्का करिएगा। Bye bye.